अब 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 दोस्तों नमस्कार आपके अपने यूटूब चैनल वीज़ेटिग में आपसे विगा स्वागत हैं मैं आपके साथ विज़े पिंगो ले तो दोस्तों आपको यहां पर बताऊंगा इंट्रेंशिक की बहुत ही बड़ी आपर अब अबडेट यहां पर निकल के इंट्रेंशिक के लिए तो दोस्तों फाइनली आपको यहीं इंफॉर्मेशन में देना चाहता था किस तरीके से यहां पर फिल कर सकते हो आपको पता है होगा अब यहां पर इस्टुडेंट पैनल पर जाके आप फोरम फिल नहीं कर सकते हो लेकिन यहां पर एक तरीका भी आपको बताता हूं किस तरीके से फिल कर सकते हो तो गाइस कोलेज पैनल से स्टार्ट हो चुके हैं कोलेज पैनल से आप फोरम फिल कर सकते हो यानि कोलेज पैनल से आप कैसे फिल कर सकते हो आप नहीं कर सकते हो आपके कोलेज की अगर फिल कर रहे हैं कि हम यहां पर फिल कर हैं आप अपनी स्कुल चोई समय फिल करके ले दीजिए तो दोस्तों वह कर देंगे उनके पास में स्टार्ट हो चुका है साइड पैनल तो गाइस को लेज पैनल आई-डी अलग होती है उनको और श्टुडेंट पैनल स्टुडेंट आई-डी अलग होती है तो कोलेज पैनल स्टूडेंट स्टुडेंट नहीं हुए है दोस्तों जल्द हो जाएंगे लेकिन अभी अब आप चाहरे हो तो दोस्तों कोलेज से को यह से बर्वा सकते हो अनेता वेट कीजिए आपको भी टाइम मिलेगा आप अब अब तो फानली दोस्तों यह इंफॉरम करो दिया है यह विर ब्यद कर दिया है वह या फिर कमेंट करके जरूर बताईएगा साथ नहीं पूरम फिल नहीं किया है आपूरा सबूत के साथ आपको नहीं पता सकता किस तरहीवूरा है कि क्योंकि कोलेज पेनल के एक अलगा एड़ी होती है उसको साजा नहीं किया जा सकता तो फाइनली यह इंफोर्मेशन थी अगर कोलेज वाले भर रहे हैं आपके तो कोलेज से भरवा लीजिए अन्यता वेट कीजिए एक दो दिन का आपका भी स्टुडेंट पेनल पर भी स्टार्ट कर दिया जाएगा जैसे स्टार्ट होता है मैं आपको अपडेट करवाद दूंगा तो आयोप आपको इंफोर्मेशन अच्छी लगी होगी तो दोस्तों इंफोर्मेशन अच्छी लगी हो तो नीचे कमेंट करें साथ में वीडियो को ल